तो आज हम लोग बात करने वाले हैं सैमसंग की ओर से आने वाले सैमसंग गैलेक्सी A52 के बारे में जिसको लेकर कुछ न्यू अपडेट जो है सामने निकल के आए हैं जिससे ये तो कन्फर्म हो जाता है कि ये स्माटफोन सैमसंग गैलेक्सी A51 के कमपैरिजन में काफी इंप आप लोगों को सैमसंग गैलेक्सी A52 में 5G का सपोर्ट जो है मिलने वाला है यानि कि आप लोग इस मोईल में अच्छी खासी गेमिंग कर पाएंगे और गैलेक्सी A52 स्माटफोन काफी एगरेसी प्राइस के साथ आने वाला है तो चली दोस्तों इस चुड़ों में बात कर देखना तो चली गाइस इस वीड़ों को बिने किसी दिरी के सुरु कर लेते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं सुनके गेमिंग प्रोसेसर के बारे में क्योंकि इस फ़न में जो गेमिंग प्रोसेसर मिलने वाला है इस फोन के अंदर आपको कॉल कॉम स्नैप्डगन 750G का जो चोई कि दोस्तों मेरे हिसाफ से काफी बढ़िया प्रोसेशर है तो आपको गेमिंग गड़ा खेलने में कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी और यह प्रोसेशर 5G Tengalogy के साथ आता है तो यह बात तो काफी बढ़िया हो जाती है कि यह फॉन जो है 5G Tengalogy के साथ आता ह महीवर बात कर上oda इस फोन की डिसПले के बारे में तो डिसप्ले भी इस फोन में आपको काफी बड़ी है देखने को मिलने वाला है इस फोन में आपको 6.5 इंच का Full HD Plus एक Super Ampliר Dilा बिस्पले मिलने वाला है जो की prise Oh Dos Expand के साथ आएगा तो display की quality इस phone में आपको काफी बड़े देखने को मिलने वाली है बात करते हैं camera department के बारे में तो इस phone के अंतर आपको जो है quarter ear camera मिलने वाला है जिसका primary sensor आपको 64 mega pixel का देखने को मिलेगा 12 mega pixel का ultra white angle lens, 5 mega pixel का depth sensor और 5 mega pixel का micro sensor जो है देखने को मिल जाएगा बात करते हैं front camera के बारे में तो front में आपको 32 mega pixel का selfie camera देखने को मिल जाएगा तो overall देखा जाएगा तो camera भी इस phone में आपको काफी बड़े देखने को मिल जाता है बात करते है रैम बेरेंट के बारे में तो इस phone में आपको 2 RAM बेरेंट मिलने वाले हैं 6GB RAM और 8GB RAM बात करते हैं इस phone के बैटरी के बारे में तो इस phone के अंदर आपको 5000 mh का बैटरी मिलने वाला है जो की 25 वट की far charging के साथ आएगा तो बैटरी भी इस phone में आपको काफी बड़े देखने को मिल जाता है और ये phone out of the box Android 11 के साथ आने वाला है जो की Bunny UI पर रन करेगा तो इस तो देखाया तो सभी इस phone में आपको काफी बड़े देखने को मिल जाते हैं इस phone में आपको Qualcomm Snapdragon 750G का प्रोसर देखने को मिल जाता है एक Super Amore Display देखने को मिल जाता है और उपर से इस phone में आपको Quad Air Camera देखने को मिल जाता है जिसका Primary Sensor आपको 64 Megapixel का मिलने वाला है तो overall इस phone में आपको सभी फीजर काफी बड़े देखने को मिल जाते हैं आप आते हैं इस phone के Pricing कह रहने वाली है इस phone के Pricing आपको 25 से 30 अरगे बजट में ही देखने को मिलेगी इस से जादा देखने को नहीं मिलेगी अगर ये smartphone इस price point पर आता है तो ये smartphone काफी बड़े smartphone रहने वाला है तो दोस्तो यही था Samsung Galaxy A52 के बारे में कुछ confirmation और आपको ये phone कैसे लगा आप मुझे नीचे comment में जरूर बताना क्योंकि आपका feedback भी बहुत जरूरी है दोस्तो वीड़ो पसंदाए तो वीड़ो को एक छोटा सा लाइक कर देना और दोस्तो मिलेगी आपको अगली वीड़ो में तब तक के लिए गुट बाई